देनी कहाँ क्या कर
आठ दस दिन में बसपा की तरफ़ से कोई ना कोई खुशखबरी आ सके।
अरे हम बसपा की कह रहे हैं, हम तो ये कह रहे हैं कि BJP की तरफ़ से भी खुशखबरी आ जाएगी।
अच्छा BJP की तरफ़
BJP की तरफ़ से भी खुशखबरी आ रही है, आप बसपा की कह रहे हैं, वो तो हमारी है ही, वो तो कहीं नहीं जा रही।
BJP की तरफ़ से भी खुशखबरी की बात कर रहे हैं।
एक अभी आप रुक जाओ, एक बार आचार संहिता लगने दो। मैं आपको लिख के दे रहा हूँ साहब, कम से कम सौ जो सांसद हैं BJP के, वो पार्टी छोड़ के भागने को तैयार हैं।
मतलब पिक्चर मतलब पिक्चर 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 क्लियर है जाएगी आठ से दस दिन में।
बिल्कुल बिल्कुल दस दिन में ऐसी पिक्चर क्लियर।
खुशखबरी मिलेगी। नमस्कार, क्या हाल चाल है? सब ठीक है? बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अपने और अपने को ख्याल रखो और जब टाइम मिले तो वीडियो ज़रूर देखो। देसी देख, बिगर ब्रेक और बगैर लाग लपेट, बिल्कुल देसी अंदाज में। हमारे साथ मौजूद हैं कांग्रेस के वरिष्ठ नेता डॉक्टर अरुणेश यादव, जिनके लिया वीडियो में हम हिंदू प्रोफेसर लिखे वही है। और अच्छी चूड़ी चढ़ा में बहुत बढ़िया पाना है इन पे, पाना, पाइप रिंच, पाइप रिंच, जो कोई बोल्ट वैसा हो ना जो है खोरी कर जा, वो पाइप रिंच ते खींचे, जवाब देने में ऐसी पाइप रिंचेंगे। तो सबसे पहले तो अपना काम की बात पूछेंगे, इनते घुमा फिरा के ना बिल्कुल सीधी पूछेंगे। और आपको मालूम ही कहते देसी बेबाक में जो कुछ भी है उल्टी सीधी जो भी पूछ रहा हूँ वो बिल्कुल सामने है, आमने सामने। अब एक बार बताओ, न्याय यात्रा चल रही है, अब न्याय पहले ही है जाओ, इलेक्शन से पहले ही या इलेक्शन के बाद में होगो न्याय? अब एक न्याय तो कर दो कम से कम, है बहुजन की आपको वोट तो चाहिए, लेकिन bsp को अभी तक आपने गठबंधन में शामिल नहीं कर पाया हम्म? और जब भी कभी हम वीडियो में साथ साथ आमे तो आप कह तो दो कि हाँ आप सारी बात बताने की ना, सारी बात बताने की ना, कब बताओगे? गले सूख गए, पानी पी पी के गले सूख गए, कितने जब तक पूछते ही आ रहे हैं, दस सवाल दस सवाल, कोई जवाब ना। अब कम से कम अब तो बता दो कि आखिर क्या क्या रणनीति है, आखिर क्या रणनीति है?
देखो साहब, हमें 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 तो कहीं ना कहीं ये लग रहा है चौधरी साहब, आपने कहीं एनडीए से साठगांठ कर ली। हमने जो, हाँ बिल्कुल, हमने पिछले एक हफ्ते आपसे नहीं मिले तो हमने सोच विचार किया कि चौधरी साहब की कहीं ना कहीं मोदी जी से और एनडीए से साठगांठ हो गई।
हमने
अब पूछो आप कैसे,
अच्छा साहब एक बार बताओ ना, पूछूँगा बाद में, पहले मैं जवाब दे दूँगा।
पूछो तो आप कैसे? हाँ हाँ,
अगर मानो एक बार बताओ, मेरी वहाँ साठ गांठ है, एक सेकंड एक सेकंड रुको, हाँ हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल, पहले मैं अपनी पहले
क्योंकि आप तो हमसे जो है चीज़ें निकलवा लो। हाँ, अब जैसे जैसे आपने जो जो जयंत चौधरी वाला है मामला देखो गड़बड़ करवा दिया, तो हम ये चाह रहे हैं आपके चैनल के माध्यम से कि जो बहन जी बहन जी वाली बात है, नहीं वो तो हमने आरोप नहीं था, वो थोड़ा एक एक तंज था, तंज था वो, एक एक तंज था वो।
देखो, पहले आपने मुँह पे आरोप लगाया, और सुनो, पहले आपने पहले ना आपने मुँह पे आरोप ना, साफ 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 ना, मैं आपको आपकी जवाब दे दूं पहले।
हाँ हाँ हाँ,
अगर उनके आवाज़ आ जाती और मेरी गरम है गई होती, दुआ सलाम है गई होती, तो मैं यहाँ गरीबाई में पत्रकारिता ना कर रहा हो तो।
नहीं, मैं वो एक तंज था।
फिर तो मैं भी गोदी मीडिया की तरह ही जो हो ना, वहाँ बड़ी बड़ी कुर्सी पर बैठ रहा हो तो और बेशक चाहे एक अंत में कछु भी सुनना हो तो लेकिन वैसे तो वाह वाही हैरी होती।
वो एक तंज था चौधरी साहब। अब देखो हाँ वो तंज था एक, आप उसको समझने की कोशिश करो।
अच्छा तंजा चलो ठीक है ठीक है, चलो ठीक है, ठीक ठीक।
देखो, जयंत चौधरी को हम लोगों ने बहुत आयब दिया, वो देखो BJP की नज़र में चढ़ गए चौधरी साहब की। सात सीटें जो है अखिलेश जी ने जयंत चौधरी को दे दी पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में हम लोग बैठ के समीकरण बना रहे थे कि भाई किसानों की वोट हो गई है ना, बहुजनों की वोट हो गई, साहब मुस्लिमों की वोट हो गई, साहब दलितों की वोट हो गई, तो वोटों का एक ऐसा तिहत्तर पिछहत्तर परसेंट का समीकरण बन रहा है। अब उसमें देखो साहब सेंधमारी मार ली BJP ने। हम जितना तूल देंगे इस समय बहन जी को इंडिया गठबंधन में लाने का, तो कहीं ऐसा ना हो कि ये पीछे के रास्ते से bsp के दो तीन बड़े नेताओं को तोड़ के ले बार ये स्वामी प्रसाद मौर्य को तोड़ ले गए थे तो उसमें नुकसान हुआ था बसपा का। इस बार हो सकता है कोई और बड़ा नेता जो है वो इनके रेडार पे हो। तो इसलिए हम ये कह रहे हैं साहब बस एक हफ्ते की बात और रह रही, एक हफ्ते और कैसे भी तसल्ली। ये 12 से 15 मई के बीच में आचार संहिता लग जाएगी, फिर उसके बाद हम खुल के जो है नूरा कुश्ती। अब देख लो, ये खबर कहीं भी कोई मीडिया नहीं दिखाएगा कि गौतम गंभीर ने BJP दी, जो इनके मौजूदा सांसद हैं। जयंत सिन्हा ने BJP छोड़ दी, हर्षवर्धन ने BJP छोड़ दी, जो इनके टॉप लीडर थे दिल्ली के, उन सबने BJP छोड़ दी और क्लियर हो रही है।
खुशखबरी मिलेगी।
आप तो बहन जी की बात कर रहे हो, हम कह रहे हैं कि BJP से 100 एमएल एमपी जो हैं, 100 सांसद भाग के आएँगे इधर।
सौ सांसद।
100 सांसद तो ये तो हमने मिनिमम बताया 100 का, हो सकता है कि इससे ज़्यादा आंकड़ा हो, क्योंकि ऐसी जो मोटा भाई की और मोदी जी की जो चाबुक है ना, उस चाबुक से उनका दम घुट रहा है। उनके पास जो है फ्रीली उनको काम नहीं करने दिया जा रहा, जो वहाँ उनके सांसद हैं। क्योंकि मेरी उन लोगों से, उनमें से कुछ लोगों से बातचीत होती है तो वो हमें बताते हैं, कहते हैं यादव जी यहाँ हम करें तो करें क्या, खाकी चड्डी वाले हमारी खोपड़ी बैठा रखे हैं, बस हमसे ये कह देते तुम जाओ वहाँ जाके फीता काटो, बस इतना काम है तुम्हारा, फीता काटो, जनता से मिलो, बाकी फाइल वाइल हम देख लेंगे। फाइल पीएमओ से साइन हो रही साहब, उनके पास कोई पावर ही नहीं है। जो विधायक निधि है, सांसद निधि है, वो सब पीएमओ दे, दे रहा है कि साहब किसे कहाँ निधि देनी, कहाँ सांसदी। चौथाई BJP का जो खेमा है वो साहब जो है वो आ रहा है इंडिया गठबंधन में, और बहन जी तो है ही, वो तो है ही, वो तो कहीं नहीं जाने की।
बताओ, इन्होंने तो न्याय सड़क पे ही कर दी है वो तो इसलिए।
और वो ऐसा न्याय होगा, ऐसा न्याय होगा। देखो आपका हिंदी बेल्ट में हम बता रहे, बंगाल इनका साफ, बिहार इनका साफ, यूपी में जो है लगभग साफ। यूपी में अगर इनकी BJP की दस सीटें आ जाएं तो आप बहुत मान लेना। पूरी हिंदी बेल्ट साफ हो रही है। मध्य प्रदेश में अब यात्रा पहुंच रही है, उसके बाद राजस्थान जाएगी, गुजरात जाएगी, महाराष्ट्र जाएगी। जो जेन्युइन आंकड़े हैं जी, मतलब आरएसएस के अपने सर्वे हैं, वो ये बता रहे हैं कि BJP सौ से डेढ़ सौ सीटों के बीच में सिमट रही है।
अच्छा ये
इसी वजह से मोदी जी इतनी तोड़फोड़ कर रहे हैं। जो नीतीश को ये लेके गए हैं ना, इसी वजह से लेके गए। जयंत चौधरी को इधर से इन्होंने लिया, जो डैमेज कंट्रोल वाला काम है वो इस वजह से हो रहा। अब ये हिमाचल के पीछे क्यों पड़े हैं? क्योंकि वहाँ भी सोच रहे हैं कि पांच सीटें हैं ना, उसमें एक आध में सेंधमारी कर लें। हिमाचल के बाद अब इनका टारगेट कर्नाटक पे भी आ रहा। आज सिद्धारमैया जी ने कहा है कि कर्नाटक में कुछ जो हमारे विधायक हैं उनसे BJP के नेता संपर्क कर रहे हैं। तो डैमेज कंट्रोल के रूप में ये चाह रहे हैं कैसे भी हमारी इज्जत बच जाए, लेकिन वो इज्जत बचने की नहीं।
तो ये हवा बनाने को कह रहे हैं कि चार सौ पार, चार सौ पार, चार सौ पार।
वो साहब विपक्ष के लिए कह रहे हैं कि इंडिया गठबंधन की चार सौ पार होगी, हम लोग समझ नहीं पा रहे।
हाँ?
वो कह रहे हैं कि साहब इस बार इंडिया गठबंधन की चार सौ पार हो रही, ये तो डेढ़ सौ पे ही रह जाएंगे।
अच्छा, मतलब आपके रिजल्ट बता रहे हैं वो।
हमारे रिजल्ट बता रहे हैं, इसीलिए तो साहब जो है ये हमारे तोड़ फोड़ में लगे हुए हैं।
ओहो,
आप बताओ, आप मान लो आपकी अगर चुनाव लड़ रहे हो, पूर्ण बहुमत से आप जीत रहे हो, तो आप विपक्ष को में तोड़फोड़ मचाओगे क्या?
हम्म, हम्म, ना क्या जरूरत है,
कोई नहीं। आपकी बढ़िया दुकानदारी चल रही, मान लीजिए साहब आपकी बढ़िया दुकानदारी चल रही, तो आप कहीं बाहर कर्जा लेने जाओगे, बैंक से लोन लोगे?
पता ही ना ले।
तो फिर ये काम जो BJP कर रही है, विपक्ष के विधायक तोड़ रही, सांसद तोड़ रही, सरकारें गिरा रही, क्यों गिरा रही है आखिर? क्योंकि इनके पास सर्वे हैं, सरकार के सर्वे, आरएसएस के सर्वे, प्राइवेट एजेंसियों के सर्वे, कि इनकी सीटें नहीं आ रही भाई, इसीलिए तो ये तोड़ फोड़ में लगे हैं, डैमेज कंट्रोल में लगे हैं। और आए दिन जो गोदी मीडिया जो लगा हुआ है चार सौ चार सौ, वो इसीलिए तो लगा है। अरे भैया अगर आप चार सौ पार पे हो तो आप अपने कामों पे बात करो ना। आप टी, आप जो है रोड पे जा रहे हो गाड़ी से अपनी, और कोई भी रेडियो चैनल लगा दो, दो मिनट पीछे जो है मोदी जी का एक विज्ञापन आना शुरू हो जाएगा। टीवी पे आप कोई फिल्म देख लो, फिल्म देखोगे बीच में विज्ञापन मान लो दो मिनट का आएगा तो उसमें एक मिनट तो मोदी जी मोदी जी दिखाई देंगे। तो ये क्या है? ये डर है। अखबार का आप कोई भी अखबार का कोई भी पन्ना खोल के देख लो, उसमें कहीं ना कहीं मोदी जी का एक इश्तिहार आपको मिलेगा ही मिलेगा।
तो भारत जोड़ो यात्रा को डर है या गठबंधन को डर है?
ये साहब इंडिया गठबंधन का डर है। ये ओबीसी एससी एसटी जो अब हक मांग रहा है, क्योंकि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और सोशल मीडिया का ज़माना है, आप जैसे लोगों का ज़माना है।
अब हक की मांग होगी साहब कि दस साल हो गए हैं, प्रधानमंत्री जी ने बोला था कि मैं पिछड़ों का प्रधानमंत्री हूँ, पिछड़ों का हूँ। पिछड़ों के लिए किया क्या भाई?
पर अब तो वो यूँ कह रहे हैं कि दो ही जाति हैं देश में, गरीब और अमीर।
तो वो बातें क्यों भूल गए जो दस साल? ये तो वही बात हो गई कि साहब पहले थूक दिया फिर उसको चाट लिया। पहले तो यूँ बोलते थे साहब मोदी जी कि मैं तो पिछड़ों का प्रधानमंत्री, पिछड़ों का प्रधानमंत्री। अब देश में कह रहे हो दो ही जाते हैं, गरीब और अमीर, हमें क्यों बेवकूफ़ बना रहे हो? अगर गरीब और अमीर दो ही जातियाँ हैं देश में सरकार, तो 2014 में ये बात आप क्यों नहीं कह रहे थे? 2014 में आप एमएसपी की बात कर रहे थे और अब कह रहे हो कि एमएसपी दे दी तो उससे साहब देश की अर्थव्यवस्था बिगड़ जाएगी। ये दो तरह की बातें मत कीजिए, क्योंकि पब्लिक है, सब जानती है। पब्लिक को आप बेवकूफ़ नहीं बना सकते, पब्लिक को सब मालूम है। अभी एमएसपी की बात कर लो, जो किसान कह रहे थे, तो इन्हीं के कुछ जो बुद्धिजीवी लोग कह रहे हैं साहब पचास लाख करोड़ का खर्च हो जाएगा, तो कुछ अर्थशास्त्री किसानों वाले ही वही निकल के आ गए, वो बोले भैया कुछ नहीं, सिर्फ तीन लाख करोड़ रुपए का एक्स्ट्रा खर्चा है और हमारे देश की जीडीपी सैंतालीस लाख करोड़ है, यानी कि दस परसेंट से कम भी खर्च, कम का खर्च है, एक्स्ट्रा बर्डन दस परसेंट से कम का है और उससे मुनाफा होगा पचास परसेंट से ज़्यादा आबादी का, क्योंकि हमारे देश में जो खेती पे प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से साठ प्रतिशत से ज़्यादा लोग डिपेंडेंट हैं। कुछ के खेत हैं और कुछ उसमें मजदूरी करते हैं, कुछ आड़त का काम करते हैं, कुछ ढुलाई का काम करते हैं, कुछ खाद बीज का काम करते हैं, है ना। तो ऐसे करके साठ परसेंट से ज़्यादा लोग डायरेक्ट किसानी से जुड़े हैं। तो उसमें तो फ़ायदे बताए हैं कि साहब एमएसपी मिलने से तो फ़ायदे हैं, देश की अर्थव्यवस्था सुधरेगी, मनरेगा योजना में भी फ़ायदा मिलेगा। अभी जो मनरेगा में आप मजदूरी ढाई सौ तीन सौ रुपये दे रहे हो तो वो सात सौ रुपये देने लगोगे, जीडीपी और आगे जाएगी। और जो आप दूसरी बात फंड की जो बात कर रहे हैं, सरकार के पास फंड नहीं, अरे भैया जब आप पूंजीपतियों का बीस लाख करोड़ रुपए बट्टे खाते में डाल सकते हो तो किसानों को तीन लाख करोड़ नहीं दे सकते? किसे बेवकूफ़ बना रहे हो? अब तो किसान भी पढ़ा लिखा है भाई साहब, आईफोन वाला किसान है, उसे कैसे बेवकूफ़ बना लोगे आप? उसका हक तो आपको देना पड़ेगा। और ये सब चीज़ें हैं, इसमें घिरी हुई है मोदी
अब आईफोन की बात कर रहे हो, फिर यहाँ पे सवाल उठ जाएँगे कि आईफोन अगर गरीब किसान गरीब है तो आईफोन कहाँ से आए?
नहीं, बात गरीबी अमीरी की नहीं है। जो मेहनत कर रहा है, अब किसान का बच्चा है, वो पढ़ लिख के अगर इंजीनियर बन गया है तो वो किसान नहीं है। भाई आप भी किसान के बेटे हो, मैं भी किसान का बेटा हूँ। अब आपके पास आईफोन है तो वो आपकी मेहनत से ही तो है। आपने कहीं लूट खसोट करी, आपने माल्या की तरह जो है बैंक के आ, सरकार के जो है दस लाख करोड़ रुपए लेके भाग गए क्या? मेहनत करके ही तो लाए हो। मैं भी यहाँ बैठा हूँ, मान लो मेरे पास कुछ जो कुछ है वो मेरी मेहनत का ही तो है। तो ये चीज़ भी तो देखे सरकार।
वो ऐसा लगे आपकी तो सिर्फ़ मेहनत ही मेहनत दिखे और कुछ है ही ना अभी।
भाई मेहनत तो हर व्यक्ति कर रहा है। भाई कुछ लोगों को उस मेहनत का उतना फ़ायदा मिल रहा है, कुछ को नहीं मिल पा रहा है। अब हम चूँकि विपक्ष में बैठे हैं तो हमें तो साहब अभी लाठियाँ ही खानी है। अब देख लो ना, युवाओं पे पेपर लीक के लिए आंदोलन कर रहे तो उसमें लाठियाँ खा रहे हैं और कुछ लाठियाँ हमें भी पड़ रही हैं। लोग ये कह रहे हैं कि साहब कांग्रेस और इंडिया गठबंधन के लोग साहब जो है वो करवा रहे हैं आंदोलन। ये बताओ भैया, पेपर तुम लीक करवाओ तो आंदोलन हम नहीं करवाएँगे तो कौन करवाएगा? किसानों को उधर आँसू गैस के गोले तुम छोड़ रहे हो और हम सपोर्ट कर रहे हैं तो कह रहे हैं जी कांग्रेस और इंडिया गठबंधन करवा रहा है आंदोलन। भैया किसानों को गोली आप मार रहे हो तो मरहम तो हम ही लगाएँगे, विपक्ष का काम क्या होता है?
खैर विपक्ष का काम भी यही है।
भाई 2014 से पहले मोदी जी तो मरहम लगा रहे थे, तब हमने तो कभी मना नहीं किया कि मोदी जी आप देश विरोधी काम कर रहे हो।
एक एक सवाल और है लास्ट सवाल।
जी।
लास्ट सवाल ये कि कांग्रेस की जो नेता हैं वरिष्ठ नेता राहुल गांधी जी वो पहली बार उनके मुखार बिंद एक सवाल बहुत ज़्यादा आ रहा हो। बहत्तर परसेंट की जो बात कर रहे हैं। कांग्रेस ने कभी ये बात ना करी, कांग्रेस की राजनीति वो आधार ही और हो। अब ये राजनीतिक आधार बदलने की असली वजह क्या है?
देखिए समय के साथ चीज़ें बदलती हैं। अब ये एग्जैक्टली बहत्तर तिहत्तर परसेंट की बात कांग्रेस में कभी नहीं हुई, लेकिन हमें ये चीज़ नहीं भूलनी चाहिए कि आरक्षण जो लगा, चाहे एस सी एस टी आरक्षण हो, चाहे ओबीसी आरक्षण हो, वो कांग्रेस के समय ही लगा। संविधान जो बना तो संविधान निर्माता बाबा साहब थे, वो भी कांग्रेस से जुड़े थे और उस संविधान सभा में जो लोग थे, ज़्यादातर लोग कांग्रेस के लोग थे। और हमारे समय पे वो इम्प्लीमेंट हुआ आरक्षण, जितने संस्थान जो प्राइवेट थे वो सरकारी किसने बनाए कांग्रेस ने। अब जब कोई संस्था सरकारी बनी, आईआईटी हो, आईआईएम हो, तमाम संस्थाएँ हैं, गैर गिनाने बैठेंगे तो टाइम बहुत हो जाएगा। तो उसमें सरकारी नौकरियाँ देने का काम किसने किया? कांग्रेस ने किया। आरक्षण देने का काम किसने किया? कांग्रेस ने किया। पेंशन देने का काम किसने किया? कांग्रेस ने किया। तो तमाम तरह की स्कीम बनाई गई और पिछले 10 से 15 साल में मोदी जी ने वो स्कीमों को जो है धीरे धीरे करके ख़त्म करना शुरू किया। तो अब राहुल गांधी जी ताकत याद दिला रहे हैं, जैसे भाई क्योंकि हमारा जो S C S T O B C समाज है ये बजरंगबली की तरह है, अपनी ताकत भूले बैठा है। तो राहुल गांधी जी कह रहे भैया तुम तो तिहत्तर परसेंट हो, तिहत्तर परसेंट तुम हो।
अरे बजरंग बली की बजाय अगर यूँ कह दो कि हाथी की तरह कि अगर हाथी को अपना शरीर दिखाई दे जाए कि कितना ताकतवर है।
हाँ ऐसे भी कह सकते, बिल्कुल बिल्कुल वही चीज़ है कि हम लोग जो है अपनी ताकत नहीं समझ पा रहे हैं और जिस दिन हम अपनी ताकत समझ लेंगे, जिस दिन हम अपने अधिकारों के लिए खड़े हो जाएँगे, सड़क पे आके लड़ने लगेंगे, तो कोई भी सरकार हो, चाहे हमारी सरकार हो या BJP की हो या किसी भी पार्टी को हो की हो, तो हमारा जो मौलिक अधिकार है तो वो अधिकार हमें देना पड़ेगा, सरकार को देना पड़ेगा। आप एक छोटी सी चीज़ देख लो, सवर्ण समाज, जब एस सी एस टी आंदोलन के लिए, S C S T act के लिए आंदोलन हुआ था तो उस समय सवर्ण समाज नाराज हो गया। उन्होंने BJP को जो है दो तीन स्टेट, हिंदी भाषी स्टेट हरवा दिए, एकजुट हो गया और नोटा पे वोट दबा दिया।
तो मजबूरी में BJP को जो है 10 परसेंट ई आरक्षण देना पड़ा। अब हमारा समाज क्या काम करता है कि हमारा समाज नाराज़गी में नोटा नहीं दबाएगा। हमारा समाज क्या करेगा, हमें हरवा देगा दूसरे तरीके से कि विपक्षी को जितवा दें। भाई, अगर आपकी कोई नाराज़गी है अपने व्यक्ति से, अपने पिता से नाराज़गी या किसी राजनीतिक पार्टी से नाराज़गी है तो वो नाराज़गी उसके पास जाके ज़ाहिर करो। चुनाव का समय नोटा से ज़ाहिर करो नाराज़गी। अब ये क्या तरीका हो गया कि आपने साहब विपक्षी को जितवा दिया, आप साहब कांग्रेस से नाराज़ हो या सपा से नाराज़ हो या बसपा से नाराज़ हो तो वहाँ वो जो एक प्लेटफॉर्म है, उस प्लेटफॉर्म में अपनी नाराज़गी ज़ाहिर करो। इस बात में हमें सवर्ण समाज से सीखना चाहिए कि वो लोग मरते मर जाएँगे, लेकिन वोट उसी को देंगे जो उसे फ़ायदा दे रहा है। और हम लोग क्या करते हैं, हम लोग कालिदास की तरह काम करते हैं, जो हमारा S C S T O B C समाज है, जिस डाली पे बैठेगा उसी डाली को काटने का काम करेगा। कांग्रेस ने तुम्हें आरक्षण दिया, सरकारी संस्थानें दी, नौकरी दी, पेंशन दी, और तुम कांग्रेस को ही काटने का काम कर रहे। या जनता दल का जो बनी थी सरकार बीपी सिंह की, उस समय ओबीसी आरक्षण की बात हुई थी, मंडल कमीशन लगा था, अब उस जनता दल को ही ओबीसी और एससी एसटी समाज ने ख़त्म करने का काम कर दिया। विरोध भी इन्हीं लोगों ने किया, उसमें आत्महत्या भी पहली ओबीसी समाज के ही व्यक्ति ने करी। तो इस चीज़ को मैं आपके चैनल के माध्यम से कहना चाह रहा हूँ कि हमारे एससी एसटी ओबीसी समाज के जो बच्चे हैं, जो युवा पीढ़ी है, उसको समझना पड़ेगा। आपको संविधान को पढ़ना पड़ेगा, मंडल आयोग को पढ़ना पड़ेगा, और कांशी राम जी ने और जो तमाम जो हमारे बड़े बड़े जो आंदोलनकारी महापुरुष रहे हैं, तो उन्होंने जो जो हमारे लिए त्याग किए हैं, बलिदान किए हैं, तो उस बलिदान को आप पढ़िए, समझिए। नहीं तो ये जो मौजूदा समय है, ये पूंजीवाद का समय है, और बी BJP शासन में पूंजीवाद पूरी तरीके से हावी हो चुका है और हमारी आने वाली जो नस्लें हैं उसके लिए ये ठीक नहीं है।
तो अरुणेश यादव जी ने बड़ी बेबाकी से अपनी बात रखी है और कड़वे कड़वे सवालन को भी बड़ी आसानी से जवाब देने की कोशिश करी है। आपको इनकी बात कैसी लगी है, कहीं कोई फ़र्क लगो है तो कमेंट के माध्यम से बताओ। फिर दोबारा बैठा के कहा इतना फिर ऐसे तीखे सवाल पूछेंगे जब तक के नहीं आ देसी देख फिगर ब्रेक और बगैर लाग लपेट बिल्कुल देसी अंदाज में। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार। धन्यवाद साहब।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।